लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले मेजबान इंग्लेंड के खिलाफ शांदार खेल का प्रदर्शन दिखाते हुए मेहमान टीम इंडिया ने आठफिकेट से जीत हासिल कर ली इस जीत में भारतिय टीम की तरफ से जिन खिलाडियों ने अहम योगदान दिया वे कुल दीप यादब और रोहित्स शर्मा रहे सीरीज में एक शुन्य से अपनी बर्त भी कायम करने में काम्याब रही बात अगर सीरीज के पहले वन लड़े मैच को लेकर करें तो इस मैच में टीम इंडिया ने टे आस जीत कर पहले बल्लेबाजी का यहता विपक्षी टीम को दिया इसके बाद पहले बल्लेबाजी करने इंग्लेंड की टीम ने महज 268 रन बनाकर 49.5 ओवर में सिमट गई। इस दोरान जिस बल्लेबाज ने सबसे शांदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन दिखाया। वे बेन स्टॉक्स और जोस बटलर रहे। स्टॉक्स ने 50 और बटलर ने 33 रनों की पारी खेली। भारत की टीम इंडिया ने शांदार शुरुआत की और सलामी बल्लेबाज रोहित शर्मा महज 114 गेंदों का सामना करके 137 रन बना डाले। वहीं शिखरदवन ने 40 रनों की अहम योगदान दिया। इसके बाद बल्लेबाजी करने आये विराट कोहली ने 75 रनों की पारी खेली। र झाल विराट कोहली तूरुआत की तूर शर्मा महज़ से बल्लेबाज़ थाए शर्मा महज़ बल्लेबाज से बल्लेबाज शर्मा महज़ थाओत ने दिखरा महज़ दो झाल झाल